जय देवता मानानेश्वर। तो भाई हमारे को ना इसका पूरा खर्चा बता दो कि ऐसी हेडलाइट बनाने के लिए कितने पैसे लगेंगे। 2021 जनवरी में मैंने आपको हेलो भेजा था और आपने रिप्लाई नहीं किया। अब भाई मुझे कैसे पता चलेगा यार इतने सारे उसमें से। अगर आप सब लोगों को भी ऐसा पेंट करवाना है तो आपको खर्च करना पड़ेगा एक लाख रुपए, यानी दो लाख रुपए की गाड़ी और एक लाख रुपए का पेंट। हाँ जी बादशाह, क्या हाल चाल है आप सभी लोगों के। आज आप सभी के डिमांड पे एक बार फिर से आ गई maruti 800। यानी मैंने एक बार बोला था भैया कि जितनी बार आप maruti 800 जो है मांगेंगे उतनी बार maruti 800 लाएंगे। यानी ऐसा हो जाता है अपने चैनल पे कि एक महीने में दो maruti 800 तो आनी ही आनी है, और ये तो कुछ ज़्यादा ही खास है इसके ऊपर हुआ हुआ ये कलर की वजह से। तो जो हमारी SINGH फैमिली है भाई, हमारे बादशाह लोग हैं, एक बार उन सब के लिए आपका छोटा सा इंट्रोडक्शन हो जाए।
Uh, myself Ashish Kainthla, uh, I am basically from Narkanda, uh, and I am pursuing MBA from Chandigarh.
ये एमबीए कौन सी ब्रांच में, स्ट्रीम है?
Uh, finance, finance.
Finance.
हाँ जी।
फाइनेंस में भाई एमबीए कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और गाड़ी में भाई ने काफ़ी पैसे लगा लिए हैं। आइए इनकी गाड़ी दिखाते हैं एंड पूछते हैं भाई कि ये इतना ज़बरदस्त कलर जो है ये कैसे है, पेंट है, wrap है, क्या कहानी है इसकी। आ चुके हैं हम मलियाना में इनटू द वुड्स। आपको पता है ये मेरी फेवरेट लोकेशन है एंड यहाँ पे है बीस्ट। इसका ये जो ज़बरदस्त कलर चमक रहा है ना डिफरेंट डिफरेंट शेड्स में, इसका राज हम आपको एंड में बताएंगे। क्या भयंकर डीमन आए लग रहे हैं यार, अल्टीमेट। बट हम स्टार्ट हमेशा से आगे से और नीचे से करते हैं। तो सबसे पहले हमारे को ये बता दो, स्प्लिटर रॉड, स्प्लिटर्स और साइड स्कर्टिंग, ये सब कितने का पड़ा आपको?
ये पड़ गया था पचपन सौ रुपये का।
पचपन सौ रुपये का, फिफ्टी फाइव हंड्रेड।
हाँ जी, हाँ जी।
और ये जो एक्रालिक शीट की आपने आगे ये लगवाया हुआ है अपनी नंबर प्लेट, ये
ये पड़ गया था टू फिफ्टी का, बाकी डिपेंड करता है आपके।
हाँ अच्छा, मतलब एक ही ली होगी ना आपने।
हाँ हाँ, इसमें सिंगल ली हुई थी।
और इसके साथ होल्डर है जो वो होल्डर देख रहे हैं आप, कार्बन फाइबर लुक पे है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है।
हाँ, होल्डर टू फिफ्टी का पड़ गया था।
एंड उसके साथ साथ अगर यहाँ ग्रिल की बात करें भाई, तो ये ग्रिल आपने पेंट करवाई हुई है ब्लैक, मैश ग्रिल है ये
हाँ, ये मैश ग्रिल बनाई हुई है। हाँ, ये पड़ गई थी थ्री हंड्रेड की।
थ्री हंड्रेड रुपीज़ की।
हाँ जी।
यार आप गाड़ी का कलर देखो और उसके बाद इस डीमन आई के कलर को देखो कितना ज़्यादा मैच हो रहा है। हालांकि ये पूरे का पूरा प्रोजेक्टर है और उसके साथ साथ श्राउड्स भी है। तो भाई हमारे को ना इसका पूरा खर्चा बता दो कि ऐसी हेडलाइट बनाने के लिए कितने पैसे लगेंगे।
फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड पड़ जाएगा।
पंद्रह से लेके बीस हज़ार रुपये, यानी फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड, जिसमें हेडलाइट आपकी अपनी होगी।
बीस हज़ार। नहीं नहीं, सब कुछ उन्हीं का होगा।
हेडलाइट भी, हेडलाइट भी वही देंगे।
हाँ,
यानी अगर कई लोगों को टेंशन होती है ना कि उनको रिस्टोर करवानी है हेडलाइट या फिर स्क्रैचेस आ जाते हैं, तो उसकी टेंशन नहीं है क्योंकि हेडलाइट भी भाई खुद ही दे रहे हैं। एंड उसके साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं आप wrap यहाँ पे भी किया हुआ है एंग्री लुक देने के लिए गाड़ी को, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब आ जाते हैं यहाँ पे लिप की तरफ। लिप को भी कार्बन फाइबर है, मतलब लुक दिया गया है, कार्बन फाइबर तो ऑब्वियसली नहीं होगा। तो ये जो लिप है ये कितने की पड़ी ब्रो?
थाउजेंड रुपीज़।
थाउजेंड रुपीज़ की।
हाँ जी।
रूट्स के हॉर्न डले हुए, तो भाई एक बार ज़रा आवाज़ सुना दो हमारे को इनकी।
उसके बाद भाई से प्राइस भी पूछे। ओहो प्राइस क्या है इनका?
ये पड़ गए थे twenty five hundred with relay and all fitting charges सब कुछ।
Twenty five hundred rupees with relay and fitting charges सब कुछ। और आवाज़ भी अच्छी खासी है इस हॉर्न की। अब आ जाते हैं इस तरफ़। ये जो शीशे है ब्रो ये नहीं लग रहे हमारे को कि ये <laughs> maruti 800 के।
ये आफ्टर मार्केट है।
आफ्टर मार्केट है, कितने के पड़े ये शीशे?
हाँ जी। ये पड़ गए थे सात सौ रुपये के।
सात सौ रुपये के।
हाँ जी।
क्या खासियत है इनकी?
खासियत तो कुछ भी नहीं है, बस लुक हाँ लुक के लिए लगाए हुए हैं।
डिज़ाइन बस। लुक के लिए लगाए हुए।
हाँ जी।
सही है यार। और उसके साथ साथ अगर यहाँ पे हम देखें तो भाई ये जो आपने ये लगवाया हुआ है फेंडर फ्लेयर्स इसको भी भाई ने सेम ही कलर किया हुआ है, जो कि हम एंड में बताने वाले हैं कि कैसे किया है।
हाँ।
बट अभी आप हमारे को ये बता दीजिए कि जो फेंडर फ्लेयर्स है, ये कितने के पड़े आपको?
ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड सेट चारों का सेट।
पच्चीस सौ रुपये का सेट इनको पड़ गया, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। ग्लॉसी वाले लग रहे हैं ये।
हाँ
ये मैट वाले नहीं थे पहले?
ये ब्लैक थे जो हाँ मैट मैट matte matte black.
ब्लैक मैट मैट था कि ग्लॉसी था? Matte वाला था ना। और उसके साथ साथ हमारे को आपकी ये भी पूछना है, जो ये है ना फिनिशिंग के लिए देते हैं लोग, ये भी इसके साथ ही मिल गया था?
हाँ हाँ हाँ। नहीं नहीं ये बाद में लगाया है।
ये कितने का पड़ा?
ये तो ध्यान नहीं है कितने का पड़ा है।
हाँ मतलब ये पड़ जाएगा आपको पाँच सौ रुपये तक का।
इतना ही पड़ जाएगा।
और उसके साथ साथ यहाँ पे अगर आप ये देखेंगे प्लाटी के एलॉयज तो ये प्लाटी के एलॉय कितने के पड़े हैं आपको? चार का सेट, चार लिए पाँच?
ये चार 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 का सेट पड़ा फिफ्टीन थाउज़ेंड।
कितने के?
हाँ जी पंद्रह हज़ार।
पंद्रह हज़ार रुपये। और उसके साथ साथ साइज़ का थर्टीन इंच रहने वाला है।
हाँ थर्टीन इंच।
एग्जैक्ट साइज़ जानना चाहते हो तो ये देख लो जी। 155 65 आर थर्टीन. भाई हमारे को ये बता दो कि जो अपोलो के टायर्स है, ये टायर टायर कितने के पड़े चार?
हाँ जी। ये पच्चीस सौ का एक टायर है। हाँ जी।
पच्चीस सौ रुपये का एक टायर है। ये भी अच्छा प्राइस पड़ गया आपको। यहाँ पे आप देखते हैं जिप्सी वाले इंडिकेटर भाई ने लगाए हुए हैं। कितने के भाई ये?
ये पाँच सौ रुपये के।
पाँच सौ रुपये का है इसका पेयर। पीछे से अगर लुक दिखा दे भाई की गाड़ी की तो कुछ इस तरह से आती है। एंड इस गाड़ी में जितना भी काम हुआ है, ज़्यादातर काम अंडरग्राउंड कस्टम से हुआ है तो big shout out to Karan. यहाँ पे आपको दिखा देते हैं नो फार्मर्स नो फ़ूड बहुत अच्छी बात लिखवाई हुई है भाई ने। एंड यहाँ पे अंडरग्राउंड कस्टम का लोगो लगाया हुआ है। अब आ जाते हैं ब्रो यहाँ पे ये जो टेल लाइट्स है, ये कितने की पड़ी आपको?
ये एट थाउज़ेंड की पड़ गई थी।
एट थाउज़ेंड की।
हाँ जी।
एक बार जला के दिखा देंगे इनको। आठ हज़ार, यही इनका प्राइस रहता है यार, सात हज़ार रुपये से लेके दस हज़ार रुपये के बीच में टेल लाइट्स आ जाती है जो टोटली कस्टमाइज्ड होती है। ये देखें, देख सकते हैं कैसे चल रही है। रात को तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है ये। यहाँ पे ना शीशे पे टिंट लग रहा है भाई आपके।
हाँ ये बलेनो वाला टेंट है।
अच्छा बलेनो वाला टिंट है, thirty percent.
हाँ thirty thirty Percent.
Thirty percent tint है बलेनो वाला। कितने का पड़ता है ये टिंट ऐसे?
ये हज़ार रुपये का पड़ गया था चंडीगढ़ में मेरे को।
तो सिर्फ़ शीशे बाहर बाहर के कराया है कि पीछे का भी रहे?
हाँ ये पीछे का भी है।
साइज़ आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो डिक्की के हिसाब से कि कितना बड़ा इसका साइज़ है। पाइनियर की चैंपियन सीरीज़ है भाई ने लगाई हुई, जो कि काफ़ी अच्छी होती है। पाइनियर के ही स्पीकर्स भी है और इन्हीं के अंदर इनबिल्ट ट्विटर्स भी जो है आपको मिल जाते हैं। बाकी एक बार भाई से पूछते हैं, भाई सबसे पहले तो हमारे को ये बताओ कि इसमें जो फोर चैनल एम्प है क्या?
हाँ जी फोर चैनल लैंप है।
यहाँ पे ही रखा हुआ है भाई ने एम्पलीफायर भी।
आप देख सकते हैं, जो कि ज़बरदस्त लग रहा है।
ये एक्सट्रीम सीरीज़ है भैया। हाँ एक्सट्रीम सीरीज़ है।
एक्सट्रीम सीरीज़ है ये। हाँ यहाँ से दिख रहा है मुझे थोड़ा थोड़ा ना। आप मुझे ये बताओ, ये वायरिंग बड़ी ज़बरदस्त लग रही है यार।
हाँ ये वायरिंग एक दूसरी पतली वाली आती है ना ये उससे ज़्यादा मोटी है।
हाँ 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 हाँ। वही तो मैं देख रहा हूँ, इसकी वायरिंग बहुत अच्छी लग रही है मतलब काफ़ी चलेगी ये।
हाँ काफ़ी।
सबसे पहले तो हमारे को ये बता दो भाई, आप अगर एक एक करके प्राइस बता सकते हो तो अच्छी बात है, अगर एक ही जगह काम कराया है, एक ही प्राइस बताना चाहते हो तो वो बता दो भाई।
भैया छः हज़ार रुपये का मेरे को ये कॉयल मिला था।
छः हज़ार रुपये का कॉइल, ठीक है जी।
हाँ और छः हज़ार के स्पीकर्स मिले थे।
ठीक है, छः हज़ार के दोनों स्पीकर्स पेयर।
हाँ बाकी छः हज़ार रुपये का स्टीरियो मिला था।
अच्छा छः हज़ार रुपये का स्टूडियो मिला था जो अभी हम आगे जाके आपको दिखाएँगे, जब हम आगे दिखाएँगे, क्योंकि वहाँ पे मैंने दो तीन चीज़ें आपको दिखानी है अभी।
हाँ और तीन हज़ार रुपये की वायरिंग मिली थी।
तीन हज़ार रुपये की वायरिंग मिली थी।
हाँ वायरिंग।
थ्री थाउज़ेंड रुपीज़ की जो वायरिंग है वो मिली थी। तो ऐसा करते हैं भाई, टोटल कितना हो गया ये?
कितना हो गया कैलकुलेट करो।
कैलकुलेट कर देना भाई आप लोग और कमेंट सेक्शन में लिख देना। हमने तो ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है। अभी भाई हमारे को ना इसका आउटपुट सुनाएँगे। कवर आपने लेदर के कवर्स लगाए हैं ना, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के लग रहे हैं, तो इनका क्या प्राइस होगा?
ये तो भैया पाँच हज़ार रुपये के पड़ गए थे विद फिटिंग।
विद फिटिंग।
हाँ जी।
और उसके साथ साथ ये जो लिए है आपने शेड्स लगाने के लिए, ये कितने के पड़े?
ये फ्रेंड के है भैया। ये फ्रेंड के है पता नहीं कितने के होंगे। दोस्त के हाँ इतने ही होंगे हाँ।
हज़ार रुपये के पड़ जाते हैं, बता देता हूँ। एंड उसके साथ साथ यहाँ पे जो आप ये देख रहे हैं ना, ये स्नग फिट होता है, इसको निकाल के दिखा दे एक बार, हम ऐसे करके इसको निकालते हैं एंड यहाँ पे आपको दिखाते हैं। ये देखो, लकड़ी का ये होता है, स्नग फिट होता है, किसी भी गाड़ी में चला जाता है, यूनिवर्सल होता है।
हाँ लकड़ी का।
ये थोड़ा सा छोटा है क्योंकि ये बना 800 ऑल्टो के लिए है, इससे भी बड़े आते हैं। ये कितने का पड़ा ब्रो आपको?
ये आठ सौ रुपये का पड़ गया था।
ये आठ सौ रुपये का पड़ गया। जो इससे बड़े वाला साइज़ होता है वो आपको पड़ जाता है हज़ार रुपये से पंद्रह सौ रुपये तक के बीच में, और ये काफ़ी अच्छा होता है। इसकी जगह अगर आपने वो प्लास्टिक वाला लिया हुआ है ना, तो छड़ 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 चीं चीं बहुत करता है, ये कुछ नहीं करता, इस पर आराम से हाथ रख सकते हो आप ईजिली, कंफर्टेबल भी ज़्यादा होता है। उसके साथ साथ ये स्टेयरिंग भी स्लेरियो का है, तो ये स्टेयरिंग स्लेरियो का है कि तो ये कितने का पड़ा आपको?
हाँ ये सिलेरियो का स्टीयरिंग है। ये पड़ गया दो हज़ार रुपये का।
दो हज़ार रुपये का।
हाँ जी।
सही है यार। उसके साथ साथ गियर नॉब
ये भी आठ सौ रुपये का ऑनलाइन मैंने परचेज़ किया था।
आठ सौ रुपये का, तो ये तो भाई फाइव गियर है क्या इसमें?
हाँ जी आठ सौ का। नहीं नहीं फोर गियर है।
अच्छा वही तो मैं सोचूं, अच्छा सिर्फ ऐसे लिखा हुआ है इसमें फाइव।
हाँ ये नौ ये नौ हाँ जी।
अच्छा चलो सही है। उसके साथ साथ ये जो Pioneer का है, ये पूरा Pioneer का ही सेट लिया था क्या?
हाँ ये सारा Pioneer का हाँ जी हाँ जी।
ये छः हज़ार रुपये का जो भाई ने पीछे हमारे को दिखाया था वो ये है, देख लो भाई, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पे मैट पड़ा है स्लिप वाला। यहाँ पे आप सभी लोग देख रहे हैं आरपीएम मीटर, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त वाला। एंड भाई हमारे को बताएंगे कि ये जो आरपीएम मीटर है आपका भाई, ये कितना पड़ा है प्राइस?
आ, ये थर्टी फाइव से फोर थाउज़ेंड तक पड़ जाता है।
Thirty five to four thousand पड़ता है। इस पर लाइट जो है वो ब्लिंक होती है जब शिफ्ट करना होता है आपको गियर।
हाँ हाँ कलर चेंजिंग हाँ कलर चेंजिंग लाइट चलेगी इसमें।
कलर चेंजिंग है ये। अच्छा, कलर चेंजिंग लाइट भी जलती है, जो कि बहुत अच्छी बात है। शिमला के जितने भी बंदे हैं ना, उनकी गाड़ियों में ये वाले डंडे आपको दिखने ही दिखने हैं। अब टाइम आ चुका है जो कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि अगर आपको इस तरह का पेंट करवाना है जो डुअल शेड दे आपको तो वो इस तरह का पेंट आपको पड़ता है एक लाख रुपए से डेढ़ लाख रुपए के बीच में, ऐसी गाड़ी के लिए जो छोटी हो, जैसे ये होगी, सेंट्रो होगी, वैगनार होगी, ऑल्टो होगी, ठीक है। बट ये पेंट नहीं है, ये है wrap. तो भाई हमारे को सबसे पहले बताएँगे कि ये जो wrap है आपने शिमला से ही करवाया?
हाँ ये अंडरग्राउंड कस्टम में कराया हुआ है।
करण भाई ने ही इस wrap को किया हुआ है।
हाँ जी।
क्या कॉस्ट लिए उन्होंने करने की इसको?
ये twenty twenty five thousand twenty five thousand हाँ जी।
Twenty two twenty five thousand. कितना टाइम हो गया आपको ये wrap किया हुआ है?
मुझे दो महीने तो हो गए।
ठीक है, दो महीने।
हाँ दो महीने तो हाँ।
यानी आप ये मान के चलिए कि wrap में जो काम 20 से पच्चीस हज़ार रुपये में भाई ने कर दिया, वही अगर पेंट करना पड़ता ना इसमें, तो पेंट में हमारे को पड़ जाते लाख से डेढ़ लाख रुपए। ये फ़र्क पड़ता है wrap में और पेंट में। ऑब्वियसली जो पेंट है वो हमेशा के लिए है, लाइफ टाइम है। wrap का थोड़ा कम भरोसा होता है, उसको ज़्यादा मेंटेनेंस चाहिए होती है, स्पेशली शिमला जैसी जगह में जहाँ पे ठंड ज़्यादा पड़ती है। अच्छा भाई हमारे को ये बताओ कि अभी तक क्या चैलेंजेस आए हैं आपको इस wrap में? कहीं से उखड़ने का कुछ?
अभी तक तो भैया नहीं अभी तो कोई चैलेंज नहीं आया। मतलब बढ़िया चल रहा है बहुत बढ़िया चल रहा है।
बारिशें चल रही थी तो उसमें कोई इशू तो नहीं आया wrap में?
हाँ बहुत कोई इशू नहीं आ रहा है भैया।
ठंड में आएगा मे बी, उसमें भी नहीं आएगा।
नहीं इसमें भी नहीं आएगा। इसमें भी नहीं आएगा।
क्या एवरी डेनिसन है क्या ये?
एवरी डे नहीं
तो एवरी डेनिसन का wrap है ये, जो कि बहुत अच्छा होता है, जिसके बारे में मैं बहुत बता चुका हूँ। ज़्यादातर उससे लोग अपने ये वाले जो ओ आर वी एम्स है इसको wrap करते हैं या फिर छत को wrap करवाते हैं, बट भाई ने उससे पूरी की पूरी गाड़ी wrap कर दी। अच्छा, एक और चैलेंज जो आपको आया होगा वो मे बी इसको wrap करते हुए आया होगा बम्पर को।
हाँ पहले wrap नहीं हो रहा था ना ये तो पहले पेंट करनी पड़ी ये फेंडर फ्लेयर्स हो गए पिछला बम्पर हो गया।
हाँ, wrap नहीं हो रहा था। अच्छा, फेंडर फ्लेयर्स हो गया, अगला बम्पर हो गया और पिछला बम्पर हो गया।
हाँ इनको हाँ इनको पहले पेंट करना पड़ा फिर आ, कोई भी ब्लैक मैंने ब्लैक किया।
कौन सा पेंट? कोई भी। अच्छा, ब्लैक किया आपने पेंट, फिर ब्लैक के ऊपर चढ़ाया।
हाँ फिर इसमें फिर हाँ फिर चढ़ाया उसके ऊपर।
यहाँ पे भी आप देख रहे होंगे कि हल्की हल्की सी जो बबलिंग है वो आ जाती है, बट ओवरऑल अगर हम काम को देखें तो काम काफ़ी अच्छा हुआ हुआ है wrap का। एक बार दूर से देखने से मुझे भी लगा था कि भाई ये तो तगड़ा ही खर्चा हो गया है पेंट में, बट ये wrap था जो कि बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे देख सकते हैं ये चाबी भी सेंटर लॉक वाला सिस्टम भाई ने किया हुआ है, ठीक है। एक बार दूर जाते हैं फिर दिखाते हैं इंडिकेटर्स के साथ। ये क्या प्राइस पड़ी ब्रो आपको?
Thirty five hundred with fitting with हाँ विद की।
मतलब पैंतीस सौ रुपये में आपको की भी मिल गई, सेंटर लॉकिंग सिस्टम भी मिल गया।
हाँ जी भैया।
ये कितने, मतलब ये कब से कितना टाइम हो गया इसको करवाए हुए?
इस साल हो गया है मेरे को। हाँ साल हो गया।
साल हो गया। बहुत लोग बोलते हैं कि भाई सेंटर लॉकिंग तो करवा देते हैं बट वो इतना कामयाब नहीं रहता। बट यहाँ पे आपके सामने बहुत बड़ा एग्जाम्पल है अपने भाई का, उनका ये कामयाब चल रहा है, उनका wrap भी अच्छा चल रहा है। कोई चीज़ जो आपने करवाई हो और उससे आपको अभी परेशानी चल रही हो?
अभी तक तो कोई परेशानी नहीं आ रही है।
कोई परेशानी चली हुई।
नहीं।
बाकी ये लग नट्स भाई ने यहाँ पे यूज़ किए हुए हैं गाड़ी में, तो लग नट्स भी सही चल रहे हैं।
हाँ सब कुछ सही चल रहा है।
लग नट्स कितने के पड़ जाते हैं अप्रॉक्सीमेटली?
ये इसको तीन साल हो गए मेरी पिछली गाड़ी में था ना ये तो जंग लग गया अब तो पुराने हो गए हैं।
हम्म, अच्छा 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 अच्छा।
तीन साल से चल रहे हैं।
सही है, कोई बात नहीं। बाकी एलॉय वगैरह सब है सही है।
हाँ सब कुछ सही चल रहा है।
नारकंडा के रहने वाले हमारे भाई है तो ऑफ़ रोडिंग तो ऑब्वियस सी बातें करते ही होंगे। और ऑफ़ रोडिंग में कैसी रहती है इसकी परफॉर्मेंस?
बहुत बढ़िया है भैया मैं wrap के बाद भी गया हूँ ऑफ़ रोडिंग में पर कोई दिक्कत नहीं आई अभी तक।
wrap में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई।
हाँ wrap के बाद भी गया हूँ मैं कोई दिक्कत नहीं आई।
बार बार धोना पड़ता होगा थोड़ा सा ये है हाँ एज़ कंपेयर टू पेंट है ना?
धोना पड़ता है हाँ ये इशू आता है धोने का इशू आता है। हाँ पेंट हाँ।
बट ये है कि मेंटेनेंस थोड़ी ज़्यादा माँगता है बट यार कहाँ पच्चीस हज़ार रुपये से तीस हज़ार रुपये, कहाँ लाख रुपये से डेढ़ लाख रुपये, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। अगर आपको भी अपनी गाड़ी को फीचर करवाना है, आपको करना कुछ नहीं है, engineer.singh हमारी instagram आईडी है, जाइए उसे फॉलो कीजिए और अपनी गाड़ी की पिक्स भेजिए। बहुत सारे लोग हैं जो हेलो और हाय भेजते हैं, गुड मॉर्निंग और गुड नाइट भेजते हैं, बट सीन ये होता है यार अगर आप फोटोज़ नहीं भेजेंगे ना बहुत सारी तो मुझे पता नहीं चलेगा कि आपकी क्या रीज़न है। और ऐसे बहुत सारे मैसेजेस आए होते हैं और हमारे को पता ही नहीं चलता कि कई बार मेरे साथ ऐसा हो गया है कि मुझे दो तीन महीने बाद कोई बोल रहा है कि भाई मुझे फीचर करवानी थी और जनवरी में 2021 जनवरी में मैंने आपको हेलो भेजा था और आपने रिप्लाई नहीं किया। अब भाई मुझे कैसे पता चलेगा यार इतने सारे उसमें से। तो आप फटाफट सारी फ़ोटोज़ भेज दिया करो ताकि हम लोगों को आइडिया लग पाए। Thank you very much, thank you for watching.